जय हिंद दोस्तों, मैं अल्पेश जैन और आज हम बात करने वाले हैं एक और नए टॉपिक के बारे में जो differential equation with constant coefficient, मतलब इसमें जो ऑर्डर होगा Differential Equation का वो टू होगा। अभी तक जो भी Differential Equation सॉल्व की है हम लोगों ने वो ऑर्डर वन की की है, आज जो रहेगा वो ऑर्डर टू रहेगा। ठीक है, इसमें कैसे क्या पैटर्न रहता है देखो, A one D two y upon d x square plus A two d y upon d x plus a three y is equal to ये कोई फंक्शन रहेगा एफ एक्स। ठीक है, इसमें क्या करेंगे, d y upon d x को कैपिटल डी से डिनोट करेंगे तो इधर क्या हो जाएगा, a one d upon d x को वाई नहीं रहेगा इसमें, देखो a one d square plus a two d plus a three into y is equal to f x. ठीक है, इससे फिर क्या करेंगे भाई, इसमें जो अंदर दिया है इतना पूरा ये वाली इक्वेशन, इसको इक्वल टू जीरो करेंगे, d की दो वैल्यू आएंगी, ठीक है, d1 और d2 दो वैल्यू आएंगी, उससे तीन केस बनेंगे। पहला केस कि अगर d1 and d2, d1 d2 बोल लो या m और n बोल लो, d1 d2 are real and distinct, तो उसमें सॉल्यूशन क्या होगा, सी एफ कम, ठीक है, सी इसका सॉल्यूशन क्या होगा, देखो C one, just a minute students, sorry students थोड़ा डिस्टर्बेंस था। ठीक है, तो देखो इधर क्या होगा, रियल और डिस्टेंट रूट होंगे इसके, तो जैसे एक आ गया दो, एक आ गया तीन, या फिर एक आ गया पांच, एक आ गया सात, दोनों रियल भी हैं और डिस्टेंट भी हैं। तो इसमें क्या होगा, C one e to the power, इधर मैं इसको m बोलता हूं और इसको n बोलता हूं, तो m x, इधर m1 और m2 बोल दो आप तो अच्छा रहेगा, m1x plus c two e to the power m two x, यहाँ पे c1 और c2 क्या है, कांस्टेंट है। दूसरा आपका m1 and m2 are real and equal, अगर जैसे दोनों तीन तीन आ गया, दोनों चार चार आ गया, इस इसमें इस इस केस में क्या करेंगे, जो आपका ये होगा आपका वो क्या होगा, c one plus c two x into e to the power m x. ठीक है, और अगर तीसरा केस रहेगा कि अगर m one and m two are इमेजिनरी, उसमें जो सॉल्यूशन होगा वो होगा e to the power a x c one cos b x plus c two sine b x, इस तरीके से आपका होगा, ठीक है। और आपका जो देखो ये तो हो गया आपका सी एफ सबका। अब मैं बात करूं पी आई की, पर्टिकुलर इंटीग्रल की, ठीक है। तो इसका क्या होगा सबका, one upon a one d square plus a two d plus a three into f x. अब पर्टिकुलर इंटीग्रल को सॉल्व करने के भी अपने तरीके होते हैं, अलग अलग तरीके होते हैं, वो क्या होते हैं वो आगे डिस्कस करेंगे। डायरेक्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो उससे आपको आइडिया लग जाएगा, ठीक है। चलो क्वेश्चन देखते हैं। और जो कंप्लीट सॉल्यूशन होता है वो आपका, मैं इसको एक फॉर्मूला और लिख देता हूँ, complete solution C S is equal to C F plus P I, ठीक है। इसमें आपको दो पार्ट निकालने पड़ते हैं, एक तो सी एफ और एक पी आई, पर्टिकुलर इंटीग्रल। चलो देखते हैं। डी वन मैंने डायरेक्ट लिखता हूँ डी स्क्वायर, इसका मैं डायरेक्ट इक्वेशन ही लिख रहा हूँ, पहला क्वेश्चन है तो d square plus five d plus six into y is equal to e to the power x. ये आपको डायरेक्ट नहीं दिया रहेगा, लेकिन मैंने आपको डायरेक्ट लिखा है, ठीक है। चलो इसको सॉल्व करेंगे अगर, तो इन इसका रूट इसका देखो सबसे पहले तो इसको इक्वल टू जीरो कर, तो d square plus five d plus six is equal to zero. तो इसको अगर मैं सॉल्व करूं तो एम और एम वन और एम टू में करना, तो m one plus five three और यहाँ पे m two plus two is equal to zero. M one और एम टू कितना है, एम वन आया माइनस थ्री और एम टू आया माइनस टू। भाई रियल हैं और डिस्टेंट हैं, तो यहाँ पे जो सी एफ होगा तो सी एफ क्या हुआ, c one e to the power minus three x plus c two e to the power minus two x, ये हो गया अपना क्या सी एफ। अब मैं पी आई की बात करूंगा, पी आई क्या होगा, देखो वन अपॉन क्या था d square plus five d plus six into f x, मतलब e to the power x, ये था। अब क्या करना है आपको, देखो अगर यहाँ पे आपको सिंपल एक इक्वेशन दी हुई है क्वाड्रेटिक इक्वेशन, तो इधर क्या करेंगे भाई, डी स्क्वायर की जगह पर यहाँ पे क्या है इसके साथ यहाँ पे क्या है, वन है, तो d की जगह पे वन पुट करो। अगर यहाँ पे कुछ और होता, फाइव होता, टू होता, थ्री होता, तो वहां पे d की जगह पे वन पुट करता। अगर इधर जो वैल्यू है वो जीरो नहीं आ रही है नीचे इसको रखने के बाद, तो अपना आंसर पी आई वही होगा। देखो अभी तो वैल्यू जीरो नहीं आ रही है, तो इसका क्या हो जाएगा, देखो वन अपॉन फाइव और six eleven one twelve, one upon twelve e to the power x, ये हो गया अपना पी एक्स। तो कंप्लीट सॉल्यूशन क्या हुआ, कंप्लीट सॉल्यूशन हुआ अपना भाई one upon twelve e to the power x plus c one e to the power minus three x plus c two e to the power minus two x, ये अपना हुआ कंप्लीट सॉल्यूशन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन ही करेंगे जब ही आपको क्लियर होगा। क्वेश्चन है आपका d माइनस टू का whole square equal to eight times e to the power two x plus sine two x plus x square. देखो अब मैंने आपको जो एफ एक्स आता है, एफ एक्स में तीन फंक्शन, एक तो e to the power two x, एक साइन टू एक्स, एक मतलब यहाँ पे जो हो गया algebraic function, sorry exponential function हो गया ये वाला, ये आपका एल्जेब्रिक फंक्शन हो गया क्वाड्रेटिक इक्वेशन वाला, और एक आपका हो गया ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन। ठीक है, आपको तीन तरीके होते हैं, इनके अलग अलग तरीके होते हैं तीनों के। मैंने इसलिए एक क्वेश्चन में आपको तीनों ले लिए कि आपको एक ही क्वेश्चन में तीनों चीज क्लियर हो जाए कि भाई इस क्वेश्चन को अलग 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 आएंगे अगर तो सॉल्व कैसे करना है। ठीक है, सबसे पहले इसको जीरो लेंगे तो d माइनस टू का whole square is equal to zero आया। यहाँ पे d is equal to क्या आई भाई, दो वैल्यू आई टू और टू, क्या है ये रियल बट इक्वल। ठीक है, तो यहाँ पे जो सी एफ होगा वो क्या होगा, C one plus C two x into e to the power two x, जे अपना हो गया सी एफ। अब निकालना मुझे पर्टिकुलर इंटीग्रल पी आई, तो देखो one upon d minus two का whole square into eight e to the power two x plus sine two x plus x square, ये रहे अपने तीन। तो देखो अब इसको ध्यान से देखना क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो मैंने इसको तीन अलग अलग तोड़ लिए भाई, एट तो मैं बाहर लिख लिया पूरा अलग अलग, e to the power two x upon d minus two का whole square plus साइन टू एक्स अपॉन में d माइनस टू का whole square plus x square upon d minus two का होल स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे d माइनस टू की जगह कुछ भी हो सकता है, जैसे d square plus five d upon plus six था वैसा हो सकता है, हो सकता कुछ भी हो सकता है, बट ऊपर जो रहेगा एक्सपोनेंशियल, ट्रिग्नोमेट्रिक और लॉग एल्जेब्रिक, ये वाले चेंज नहीं होंगे आपके, इसमें आपके यही रहेंगे। तो उसको करने का तरीका बता रहा हूं आपको। देखो पहला इसको सॉल्व करते हैं तो इसमें तो क्या लिखना था भाई, d इज इक्वल टू क्या लिखना था, देखो भाई क्या आया था, टू रखते, लेकिन d अगर टू आ गया तो ये तो वन अपॉइंट जीरो इन्फिनिटी हो जाएगा, तो वैसा तो जी यहाँ पे टू नहीं रख पाएंगे। अगर इधर जीरो नहीं होता, जैसे इधर d माइनस थ्री होता और मैं टू रखता तो वन आता, तो वो डायरेक्ट कर सकते थे। अगर इधर d minus two is equal to zero आ गया तो उसको डायरेक्ट नहीं रख सकते, उसको फिर यहाँ पे जो टू एक्स है इसका देखो अब क्या करेंगे, एट बाहर, यहाँ पे क्या किया, e to the power x है, यहाँ पे x लिखो, ऊपर x लिखा और नीचे इसका डिफरेंशिएशन d माइनस टू का क्या हो जाएगा, two times d minus two e to the power two x, ये लिखा मैंने। लेकिन अभी भी d is equal to two रखने पर जीरो हो रहा है नीचे, तो उसको फिर से सॉल्व करेंगे तो फिर से क्या करेंगे, इंटू एक्स फिर से करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, और फिर से इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो टू डी अकेली बचेगा, क्योंकि देखो d का वन हो जाएगा और टू का जीरो हो जाएगा तो टू बचेगा, इधर टू डी हो गया into e to the power two x. अब इसमें d is equal to two आप पुट कर दो, eight d is equal to put किया तो एक्स स्क्वायर बाई फोर हो गया कि नहीं हुआ, ये हो गया आपका एक्स स्क्वायर बाई फोर। अब बात करते हैं साइन की फंक्शन की, मतलब अपने जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है उसकी। तो देखो साइन स्क्वायर, इसको आप एक काम करो पूरा खोल के लिख लो तो मुझे ज़्यादा आसानी हो जाएगी। देखो d square minus four d plus four, यहां पर आपको क्या करना है, यहां पे आपको डी स्क्वायर की जगह पे क्या लिखना है, माइनस का साइन लिखना है, और यहाँ पे क्या था ए, तो ए स्क्वायर, ए स्क्वायर बोले तो d square is equal to minus four लिखना है, क्योंकि टू है, टू का square is equal to four रखेंगे। ये आपको याद रखना पड़ेगी ये चीज। यहाँ पे d d is equal to a रखते हैं, यहाँ पे d square is equal to minus a square रखना है। तो जैसे ही आप माइनस ए स्क्वायर रखोगे तो ऊपर जो है वो साइन टू एक्स आ जाएगा, अपॉन में डी स्क्वायर की जगह माइनस फोर रखा तो माइनस फोर।
प्लस फोर कैंसिल हो गया, इधर क्या बचा? माइनस फोर डी, ठीक है। डी को अभी टच नहीं करना है, डी को क्या करना है, अब देखो इधर आगे माइनस का साइन ले गया, वन अपॉन में डिफरेंशिएशन है, ऊपर जाएगा इंटीग्रेशन हो जाएगा, तो देखो one upon four integration of sine two x, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, वन अपॉन फोर होगा, साइन टू एक्स का cos two x minus by two हो जाएगा। समझ में आया मैंने क्या किया भाई, डी स्क्वायर की जगह मैंने माइनस फोर रखा, डी बचा था, डिफरेंशिएशन वन अपॉन में है, ऊपर जाएगा इंटीग्रेशन हो जाएगा, तो साइन टू एक्स का अपन इंटीग्रेशन कर देंगे। ये होता अपना जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है उसको सॉल्व करने का तरीका, ठीक है। चलो अब बात करते हैं जो अपना एक लास्ट बचा हुआ एक्सपोनेंशियल वाला, इसमें क्या करेंगे, देखो डी स्क्वायर है तो वन अपॉन ये यहाँ पे फोर है मतलब टू है, तो उसको बाहर ले लेंगे, तो क्या हो जाएगा, देखो वन अपॉन में फोर बाहर, one minus D by two का whole square into x square. इसको मुझे क्या करना है, ऊपर ले जाऊंगा, तो देखो वन अपॉन फोर जो के तो रहा मेरा, देखो one minus D by two की power minus two into x square, ठीक है। इसको भाई क्या है जी, इसमें आपको रखना पड़ेगा, इसमें अगर आपको याद हो तो जो बाइनोमियल थ्योरम रहती है उसको रखना पड़ेगा। तो देखो बाइनोमियल थ्योरम रखेंगे तो वन प्लस यहाँ पे two D by two plus देखो minus two into minus three divided by two factorial into D square by four. अब इसके आगे रखेंगे तो वो सब जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो इधर हो गया इतना इंटू में एक्स स्क्वायर है होल में, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो देखो प्लस वन बाई फोर आपका देखो वन यहाँ अंदर एक्स स्क्वायर का मल्टीप्लाई कर दो तो एक्स स्क्वायर प्लस टू से टू कैंसिल, यहाँ पे डिफ्रेंसिएशन है एक्स का, देखो डी बचा एक्स स्क्वायर है तो डिफरेंशिएशन ऑफ एक्स स्क्वायर क्या होता है, टू एक्स होता है, प्लस यहाँ पे देखो डी स्क्वायर है तो अब टू स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू एक्स का, देखो एक बार टू एक्स होगा एक बार टू होगा, आगे अगर एक्स क्यूब होता उधर तो मतलब उसका जो डी क्यूब होगा आगे, तो डी क्यूब में मतलब उसका क्या हो जाएगा, टू का जीरो हो जाएगा, इसलिए आगे लिया नहीं। तो देखो माइनस माइनस प्लस सिक्स, तो यहाँ पे ये कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे प्लस थ्री बचेगा, थ्री अपॉन में यहाँ पे फोर था तो फोर हो गया, इंटू यहाँ पे टू एक्स का टू बचा, तो टू के साथ टू हो गया तो थ्री बाई टू हो गया।
तो देखो क्या हो गया, जो मेरा टोटल आंसर आएगा ये क्या हो गया, देखो eight times x square by four, मैं इसको थोड़ा, हाँ x square by four plus two x plus फिर one by four, okay one by four बाहर लिखेंगे पूरा। देखो एट जो है पूरा बाहर ही है, one by four x square plus two x plus three by two, ये तो हो गया इसका, plus cos two x by eight plus x square by two है। इधर देखते हैं x की जगह टू रखेंगे तो x square by four e to power two x होगा, x square by four e to the power two x. जी अपना सी पी आई है और ऐसे अपने निकाल लिया था, ठीक है। क्वेश्चन क्लियर हुआ। मैंने आपको तीन मेथड बताए हैं इसमें जो आपको सॉल्व करना है। देखो जरूरी नहीं है आपको तीनों आएंगे, तीनों जरूरी नहीं है भाई, एक्सपोनेंशियल भी आ सकता है, लॉगरिथमिक भी आ सकता है, एल्जेब्रिक भी आ सकता है, ट्रिग्नोमेट्रिक भी आ सकता है, कुछ भी आ सकता है। इन तीनों में से दो आ सकते हैं, एक आ सकता है, तीन आ सकते हैं। उसको मैंने आपको तीनों को करने का तरीका बता दिया है। देखो बस आपको याद रखना है, अगर एक्सपोनेंशियल है तो d is equal to a रखेंगे, और अगर यहाँ पे नीचे जीरो नहीं बन रहा है तो वही अपना आंसर है। अगर जीरो बन रहा है तो ऊपर x लिखेंगे और नीचे डिफ्रेंशिएशन करेंगे, जब तक करते रहेंगे जब तक जीरो खत्म नहीं हो। दूसरा, अगर साइन वाला फंक्शन मतलब ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, साइन कॉस टेन कुछ भी हो सकता है, तो d square is equal to a square put करेंगे और वहां पे जो लास्ट में d बचेगा उससे ऊपर ले जाएंगे तो उसका इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट है आपका, उसमें क्या होगा, एल्जेब्रिक फंक्शन है जो, इसमें आपको भाई बाइनोमियल थ्योरम लगानी पड़ेगी। बाइनोमियल थ्योरम से आपको सॉल्व करना पड़ेगा इसको, बाकी कोई दिक्कत नहीं आएगी इसमें। बाइनोमियल थ्योरम अगर आपको याद है तो आप उसको कर ले जाओगे, ठीक है। चलो भाई, थ्योरी पोर्शन जितना भी था डिफरेंशियल कैलकुलस का, Differential Equation का, वो मैंने आपको करवा दिया है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं वो करेंगे। ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बचे हैं क्योंकि मैंने आपको जो था जो यहाँ पे एग्जाम्पल करवाए हैं वो सारे मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही करवाए हैं, ठीक है। तो एक या दो वीडियो लगेंगी अपने को प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के लिए, तो नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।